दोस्तों next के ब्लिंकिंग function blinking dot header sorry underscore header if document dot get element y id blink style dot color color dot element y blink style color red red फिर if document dot get element y id blink dot style dot color red फिर ब्लैक, फिर रेट, तो दोस्तों ये टाइम, टाइम इतना ले लिया इसका, राइट फंक्शन, स्टेप, स्टाफ टाइमर, आनलोड ब्लिंकिंग, हेडर, आनलोड स्टाफ टाइमर, बॉडी, किस तरह से ले लिया, और इसको मैंने कर दिया, सेव, और इसमें क्लिक करेंगे, इस तरह से देखो ब्लिंकिंग हो रहा है, देख सकते हैं, आप, रैड और ब्लैक, दो ही कि तो कलर लिये, दो ही दिखेंगे,